नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मेटाटाइम 500 टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है मेटाटाइम 500 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और मेटाटाइम टैबलेट की वज़र से क्या साइड एफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि Meta Time Tablet को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए. Meta Time एक brand name है. Meta Time Tablet के अंदर salt composition metformin 500 mg होता है. Meta Time Tablet का उप्योगर type to diabetes में blood sugar level को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है. Meta Time Tablet शरीर में blood sugar के level को कम करती है. Meta Time Tablet शरीर के pancreas में insulin के उत्पादन को बढ़ावा देती है. शरीर में sugar के level को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है. क्योंकि लंबे समय तक sugar level ज्यादा रहने की वज़़से kidney damage हो सकती है. आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है. और शरीर की नसे damage हो सकती है. इसलिए शरीर में sugar के level को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का blood sugar level 140 से कम होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 140 से लेकर 200 के बीच में हैं, तो वह व्यक्ति परी डाइबिटिक स्टेज पर है. परी डाइबिटिक स्टेज पर शुगर लेविल को बिना दवाओं की मदद से नियंतरण में किया जा सकता है. यदि किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति को डाइबिटीज की समस्या है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें. साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में मेटाटाइम टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में मेटाइम टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, पेट में बेचेनी होना, चक्कर आना, मुझ के स्वाद में बदलाव होना, दस्त होना, पेट में दर्ध होना और भूप कम लगना आदी साइड इफेक्स मेटाइम टैबलेट की वजह से हो सकते हैं. इसके अलावा लंबे समय तक मेटाइम टैबलेट का सेवन करने की वजह से शरीर में विटामिन B12 की कमी हो सकती हैं. वैसे मेटाइम टैबलेट की वजह से ब्लड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम नहीं होता है. लेकिन यदि आपके डॉक्तर ने मेटाइम टैबलेट के साथ दूसरी शुगर कम करने की दवा दी है. तो ब्लड शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है. ब्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने पर जी मिचलाना, दिल की धड़कन का तेज होना, आखों से धुंधला दिखाई देना, पसीना आना, सिर चक्राना, शरीर में कमपन होना, कनफ्यूजन होना और भूख ज्यादा लगना आदी लक्षन शुगर लेविल बहुत ज्यादा कम होने की वज़र से हो सकते हैं. अगर किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल सतर मिलिग्राम पर डेसिलिटर से कम है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब अब हम डिस्कस करेंगे की Meta Time Tablet को कैसे लेना recommended होता है, Meta Time Tablet को खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना recommended होता है, यदि किसी व्यक्ति को Meta Time Tablet को लेने के बाद उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना या पेट में बेचैनी की समस्या होती है, तो ऐसी स्थिती में डॉक्तर Meta Time Tablet को खाने से तुरंट पहले भी लेने की सला दे सकता है. 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर मेटाटाइम टैबलेट को दिन में एक से लेकर दो बार लेने की सला देते हैं. मेटाटाइम टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और ब्लड शुगर के लेविल के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. अब हम डिसकस करेंगे की मेटाटाइम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. शुगर को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको मेटाइम टैबलेट के साथ सा रेगुलर एकसरसाइस करनी चाहिए. चिंता वतनाव से बचना चाहिए. परियाप मात्रा में नीम लेनी चाहिए. और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए. ग्लडर शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको मेटाटाइम को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए. और आपको मेटाटाइम टाबलेट को लेने के बाद आपको अपने रेगुलर शेडियूल पर खाने का सेवन करना चाहिए. अगर आपको मेटाटाइम टाबलेट का सेवन करते समय भी बार बार पेशाब आना, ज्याद होने के हो सकते हैं. अगर आपको इन में से कोई भी लक्षन होता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि ऐसी स्थिती में आपका डॉक्टर दवा की दोज को बढ़ा सकता है या दवा को बदल भी सकता है. शरीर में इन्फेक्शन होने पर, बुखार होने पर, कोई चोट लगने पर और सरजरी के बाद मेटाटाइम टैबलेट से शुगर को नियंतरन करना मुश्किल हो सकता है. अगर आपको ऐसी कोई समस्या है, तो आपको इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि आपका डॉक्टर आपके ट्रीटमेंट में बदलाव कर सकता है. किसी सरजरी से 48 घंटे पहले डॉक्टर मेटाटाइम टैबलेट को रोकने की सलाह दे सकता है. और सरजरी आपका डॉक्टर शुगर को नियंतरन में करने के लिए मेटाटाइम टैबलेट की जगा पर इंसुलिन के इंजेक्शन को लगाने की सलाह दे सकता है. इसलिए यदि आप मेटाटाइम टैबलेट का सेवन करते हैं और आपकी किसी प्रकार की सरजरी होनी है, तो आपको इसक के बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए. वैसे मेटाटाइम टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है. लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं में ब्लड शुगर लेविल को नियंतर कर लेना और अगर आपका मेटा टाइम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं